देश के बजट के बिशाय में आप लोगों ने देखा ही कि किस तरीके से बजट पेश्वा और मैं तो कहूंगा कि जार्खन राज की द्विश्टिकों से अगर हम इस बजट को देखें तो साइद केंदर सरकार को जार्खन पर विशेज ध्यान देने क्या हो सकता है क्योंकि जितना जार्खन देता है उसके अफिक्षा हमें आज कितना मिला क्या खोया क्या पाया वो आप लोगों के सामने है और मुझे लगता है बजट बिल्कुल पॉल्टिकल बजट इसको कह सकते हैं हमारे विपक्ष के लोग पास बुद्दा नहीं है और चुनाव आयो राजभवन एडी सिद्याई कोट कचरी सब इनको लगता है अपना और जहां इनको जादा अपना तो लगता है वहां जाकर के अपनी बातों को रखते हैं और एक जो उनका यह सब मुद्दे उनके लिए वो मुद्दा है जैसे आप लोग हैं हम लोग हैं जैसे हम लोग खाना खाते हैं तो खाना में कोई चीच आपका बहुत पसंदिदा किसी के लिए भी होता ओगा जानवर के लिए भी होता होगा तो वैसे ही इनके साथ कुछ विसाइद है जो उनके लिए पसंदिदा सब्जेक्ट जिसको छोड़कर वो दाय बाय नहीं हो सकते और यह हमेशा प्रयास करते हैं लेकिन इस लोग तंत्र का बड़ा ही खुबसूरत उधारन है हम लोग बच्वन में पढ़ा करते थे साइद आप लोग भी बच्वन में निवां दुबन लिखा होगा आप लोगोंने कि भारत एक विविद्टाओं का राज भरा पड़ा है विविद्टाओं से अनेकता में एकता इनको यह सारी पशन दो कि आपकी निया भी बढ़तेंगी यह देखिए सर एवन क्वालिटी का सेमेट लगा रहा हूं मैं अच्छा है लगा अच्छा है मजबूती का सारा ठेका हम ही लिए है का अरे बॉड़ी भिदाउट स्ट्रॉंग बोन किस काम का एह देखिए मजबूत घर चाहिए तो अच्छे सिमेंट के साथ अच्छा सरिया भी लगाईए तब ही तो ऐसा घर बनेगा जो पीडिया बरते तो कौन सा टेम्टी लगाएं? अरे एक ही तो है भारत का सबसे भरोसे मन सलूजा गोल्ड टीम्टी बार्स एक्स्ट्रा स्ट्रॉंग हाएर राथक्वेक रिजिस्टंस फ्लेक्सिबल बेढ़ बांडिंग विद सिमेंट और सालों का भरोसा निर्मान में मजबूती चाहिए तो अच्छे सिमेंट के साथ लगाएं सिर्फ सलूजा गोल्ड टीम्टी अब सही पकड़े हो कांट्रैक्टर बाबू सलूजा गोल्ड टीम्टी बार्स मजबूती सब कुछ है